Welcome दोस्तों, Durga and suhawan classes में आपका स्वागत है। मैं सुहावन कुमार गुप्ता आज हिंदी का फर्स्ट चैप्टर श्रम विभाजन और जाति प्रथा लेकर आए हैं। और मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है कि द अनटचेबल्स किसकी रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भीमराव अंबेडकर का लिखा हुआ है द अनटचेबल्स, इसकी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, किसे बाबा साहेब के नाम से पुकारते हैं? तो बाबा साहेब को हम भीमराव अंबेडकर के नाम से जानते हैं, ठीक ना। भीमराव अंबेडकर को बाबा साहेब के भी नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन के देखते हैं, बुद्धिज्म एंड कम्युनिज्म किसकी रचना है? तो बुद्धिज्म एंड कम्युनिज्म जो है वह आपका भीमराव अंबेडकर का है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो जो मेरा क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि who are Shudras किसकी रचना है? तो भीमराव अंबेडकर का है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं कि मानव मुक्ति के पुरोधा किसे कहा जाता है? तो मानव मुक्ति के पुरोधा हम भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, 2021 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक ना। इसका फाइव नंबर फाइव का जो आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर छः को देखते हैं, भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या था? तो भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण बेरोजगारी था, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छः का आंसर ए हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है, क्यों? जाति प्रथा स्वाभाविक इसलिए नहीं है क्योंकि वो रुचि पर आधारित नहीं है। चलते हैं क्वेश्चन, ये ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है मेरे दोस्त, याद रखिएगा, श्रम विभाजन और जाति प्रथा का लेखक कौन है? तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर नौ को, लेखक की दृष्टि में विडम्बना की बात क्या है? लेखक की दृष्टि में विडम्बना की बात यह है कि जातिवाद जातिवाद के पोषक की कमी नहीं है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। लेखक की विडम्बना की बात यह है कि आज समाज में जातिवाद के पोषक आज भी अभी जीवित है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा। लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए? तो लेखक के दृष्टि में जो समाज होना चाहिए जिसमें स्वतंत्रता हो, लोगों में समानता की भाव हो, भातृत्व का भाव हो, मतलब भाईचारा का भी भाव हो। ठीक है, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दस का आपका option number A correct answer हो जाएगा, इस बात को याद रखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, जाति प्रथा। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर देखते हैं कि अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा है? तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, दूध और पानी के मिश्रण की तरह। इस बात को याद रखिएगा, हम लोगों के बीच जो भाईचारा होना चाहिए, जिस प्रकार दूध और पानी को मिलाने पर पता नहीं चलता है कि पानी में दूध मिला हुआ है कि नहीं मिला हुआ है, ठीक उसी प्रकार हम लोग को घुल मिल कर रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर चलते हैं मेरे दोस्त, क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह का रहा है मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा, भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? तो भीमराव अंबेडकर का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर मेरे बच्चे। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि सब समाज की आवश्यकता क्या है? सब समाज का आवश्यकता है श्रम विभाजन। सब समाज का मतलब होता है पढ़े लिखे वाला समाज, बुद्धिजीवी समाज, ठीक ना। तो समाज चाहता है कि जो श्रम विभाजन हो, न कि जाति प्रथा हो। इस बात को याद रखिएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, श्रम विभाजन। सब समाज की आवश्यकता क्या है? तो श्रम विभाजन, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना डॉक्टर अंबेडकर की है? इन तीनों रचनाएं जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का है, ठीक ना। The caste in India, the untouchables you are they and who are Shudras, ये तीनों है, इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर चलते हैं मेरे दोस्त। क्वेश्चन नंबर सोलह का रहा है मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा कि आधुनिक सब समाज का श्रम विभाजन आवश्यक क्यों मानता है? तो कार्य कुशलता के लिए। अगर हम समाज को श्रम श्रम विभाजन के आधार पर लोगों को काम देंगे तो लोगों को रुचि उसमें बढ़ जाएगा, क्योंकि कार्य कुशलता के अनुसार से ही लोगों को श्रम करने के मौका मिलेगा, लोगों को काम करने का मौका मिलेगा। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए कार्य कुशलता के लिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर चलते मेरे बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात को याद रखिएगा। सत्रह कह रहा है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा पाठ बाबा साहेब के किस भाषण का संपादित है? तो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर से एक बार क्वेश्चन को रिपीट करते हैं मेरे बच्चे कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा जो है वो कहाँ से संकलित है, कहाँ से लिया गया है? तो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट से। क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर चलते हैं मेरे बच्चे। क्वेश्चन नंबर अठारह का रहा है मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर अठारह को।
प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंबेडकर उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए? तो न्यूयॉर्क गए। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंबेडकर जी जो थे उच्च शिक्षा के लिए, हाई एजुकेशन के लिए वो न्यूयॉर्क पढ़ने के लिए गए। ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे उन्नीस की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर देखते हैं मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा। अंबेडकर के चिंतन व रचनात्मक के लिए प्रेरक व्यक्ति कौन है? अंबेडकर के चिंतन व रचनात्मक के लिए प्रेरक व्यक्ति कौन थे? तो इनमें से सभी, बुद्ध भी, कबीर भी और जो ज्योतिबा फूले, इनमें से सभी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो अंबेडकर जी जो थे वो बुद्ध को और कबीर को और ज्योतिबा फूले जी को अपना आदर्श मानते थे, मतलब गुरु मानते थे, तो इनमें से सभी होगा। चलते हैं। जाति पाति तोरक मंडल भाषण लाहौर में कब बोला गया था, कब हुआ था? तो 1936 में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। जाति पाति तोरक मंडल भाषण लाहौर में कब हुआ था? तो 1936 में। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है? तो एक निबंध है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। मेरे बच्चे इस बात को आप याद रखें। क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर चलते हैं मेरे दोस्त। क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है अंबेडकर के भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट के किसने हिंदी में रूपांतरण किया था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ललई सिंह यादव। जो अंबेडकर का जो भाषण है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, तो उसका हिंदी अनुवाद कौन किया था? तो ललई सिंह यादव। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे बच्चे, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है मेरे बच्चे, क्वेश्चन नंबर तेईस बहुत ही इंपॉर्टेंस है, दो हज़ार उन्नीस और तेईस में दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है। तेईस कह रहा है कि अंबेडकर का जन्म किस परिवार में हुआ था? तो अंबेडकर जी दलित परिवार में जन्म लिए थे, इस बात को याद रखिएगा, ठीक ना, जिसको हम महार जाति भी बोलते हैं या चमार जाति भी बोलते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की चौबीस को देखते हैं मेरे बच्चे। चौबीस कह रहा है कि लेखक को इस युग में कहाँ पर विडम्बना दिखाई देता है? तो लेखक को इस युग में जो है वो जातिवाद में विडम्बना दिखाई देता है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक ना। नारीवाद में, निर-, निर्विवाद में, परिवारवाद में नहीं मारिएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, जातिवाद में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की ओर मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस कर रहा है मेरे बच्चे कि डॉक्टर अंबेडकर के माता का क्या नाम था? तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा भीमाबाई। डॉक्टर अंबेडकर का माता का क्या नाम था? भीमाबाई। क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर चलते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने पीएचडी का उपाधि कब धारण की?
तो डॉक्टर अंबेडकर ने पीएचडी का जो उपाधि पाया था वो 1916 ईस्वी में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर चलते हैं मेरे बच्चे। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या कर रहा है कि the caste in India their mechanism किन की रचना है? तो ये भीमराव अंबेडकर जी का है, इस बात को याद रखिएगा, भीमराव अंबेडकर जी का है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या कर रहा है कि आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व पर आधारित होगा, ये किसने कहा था? आदर्श समाज स्वतंत्रता होना चाहिए, आदर्श समाज में समानता होना चाहिए और भाईचारा के भावना हुआ, होना चाहिए, ऐसा कौन कहा था? तो ऐसा भीमराव अंबेडकर जी ही कहते। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी। मेरे बच्चे क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर देखते हैं, जहाँ पे रिक्त स्थान का हमको भरना है। तो यहाँ पर क्या भराएगा? पेशे का दोष दोषपूर्ण पूर्ण निवारण करती है, तो यहाँ पर क्या भराएगा? तो यहाँ पे उनतीस नंबर का जो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जाति प्रथा भराएगा। यहाँ पे आप जाति प्रथा भर दीजिएगा कि जाति प्रथा पेशे का दोष पूर्ण पूर्व निर्धारित करता है। क्वेश्चन नंबर तीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन तीस भी हमको रिक्त स्थान को भरना है। तो क्वेश्चन तीस का कर रहा है कि जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष और प्रमुख दोनों कारण है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। ए भी इसका आंसर सही है, बी भी सही है, मतलब ए और बी दोनों होगा, प्रत्यक्ष और प्रमुख। चलिए आगे ऑप्शन सी इसका करेक्ट कर दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस मेरे दोस्त क्या कर रहा है, मूक नायक क्या है? तो मुख्य जो नायक है वो आपका पत्रिका है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो, होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। मुख्य नायक इसका क्या होगा? पत्रिका होगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का मृत्यु कब और कहाँ हुआ था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो हुआ था दिल्ली में मृत्यु हुआ था, दिल्ली में उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। चलिए ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर चलते हैं मेरे बच्चे, ध्यान से देखिएगा ताकि आपको बेहतरीन ढंग से आपको समझ में आना चाहिए और परीक्षा हॉल में आपको पूरा में पूरा नंबर हिंदी में आपको आ जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या कर रहे हैं मेरे दोस्त कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म जो हुआ था चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में महू के मध्य प्रदेश में हुआ हुआ था, इस बात को याद रखिएगा, महू के मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर चलते मेरे बच्चे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महू के मध्य प्रदेश में। महू गांव का नाम है और मध्य प्रदेश ये राज्य है। चल ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। पूछेगा क्वेश्चन कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो बोलिएगा महू के मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर पैंतीस की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस मेरे बच्चे क्या कर रहा है, ध्यान से देखिए कि डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया था। तो डॉक्टर ने, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका को संपादन किया, तो इसका करेक्ट आंसर जो आपका होगा बहिष्कृत भारत। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा कि डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया। तो पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या कर रहे हैं मेरे बच्चे, ध्यान से देखिए। भारतीय संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? तो वह है भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है, इस बात को याद रखिएगा। सैंतीस को कि डॉक्टर अंबेडकर का वांग्मय, डॉक्टर अंबेडकर का वांग्मय हिंदी को कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? तो इसका जो ऑप्शन नंबर डी इक्कीस खंड में, इक्कीस खंड में इसका आंसर होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम अड़तीस की ओर। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या कर रहे हैं मेरे बच्चे, ध्यान से देखिए कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए किसे आवश्यक मानते हैं? तो अड़तीस का इसका ए आंसर होगा श्रम विभाजन का। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा श्रम विभाजन, करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर। डॉक्टर अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Ramji Sakpal. Ramji Sakpal option number B है, Ramji Sakpal option number B इसका करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर। क्वेश्चन नंबर चालीस मेरे बच्चे क्या कर रहा है, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस जो कर रहा है कि जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किसका रूप दिए हुए हैं? जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किसका रूप लिए हुए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे बच्चे ऑप्शन नंबर सी, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किसका रूप लिए हुए थे? इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर चलते हैं इकतालीस की ओर। चलिए इकतालीस का रहा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से खतरनाक माना है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से भी सबसे खतरनाक माना है? तो है जाति प्रथा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी जाति प्रथा। क्वेश्चन नंबर बयालीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं, ध्यान से देखिए किनके प्रोत्साहन पर बाबा साहेब उच्च शिक्षा हेतु न्यूयॉर्क गए? किनके प्रोत्साहन राशि लेकर के, मतलब प्रोत्साहन राशि इनको मिला स्कॉलरशिप, ठीक ना, कौन दिया था? तो था बड़ौदा का नरेश थे, बड़ौदा नरेश। इस बात को याद रखिएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा कि बड़ौदा नरेश से पैसा लेकर के, प्रोत्साहन राशि लेकर के और उच्च शिक्षा के लिए वो न्यूयॉर्क पढ़ने के लिए गए थे। इस बात को याद रखिएगा मेरे बच्चे। देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस की ओर। क्वेश्चन तैंतालीस का है कि आर्थिक पहलू से भी जाति जाति प्रथा क्या है? तो हानिकारक है। आर्थिक स्थिति मतलब गरीबी से भी सबसे ज़्यादा खतरनाक हमको क्या माना गया है? जाति प्रथा को हानिकारक माना गया है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या कर रहा है क्वेश्चन कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा क्या है? तो हानिकारक है, ऑप्शन सी। चलते क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस कर रहे हैं मेरे बच्चे कि सच्चे लोकतंत्र का पर्याय क्या है? सच्चे लोकतंत्र का पर्याय क्या हो सकता है? तो भाईचारा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। भाईचारा रहेंगे तो मतलब भाईचारा के रूप में रहेंगे, मतलब कि एक दूसरे से मिलकर रहेंगे, तो सच्चे लोकतंत्र का अर्थ वही होता है कि हम लोग मिलकर रहना चाहिए। तो भाईचारा इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। पैंतालीस में चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या कर रहा है कि बाबा साहेब द्वारा रचित पुस्तक का नाम बताइए। Genesis and development, Buddhism and communism, Buddha and his Dhamma, इनमें से सभी। तो इनमें से सभी इसका करेक्ट आंसर होगा। इन तीनों पुस्तक का लेखक बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ही है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस की ओर चलते हैं। श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक किनके द्वारा हिंदी में रूपांतरित है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक किनके द्वारा हिंदी में रूपांतरित है? तो ललई सिंह यादव द्वारा हिंदी में इसको अनुवाद किया गया है, ठीक ना। श्रम विभाजन और जाति प्रथा का जो हिंदी अनुवाद अनुवाद किया है किए हैं और ललई सिंह यादव है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की ओर चलते हैं। आधुनिक मनु किसे कहा जाता है? तो आधुनिक मनु आपका अंबेडकर जी को ही कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। विडंबना का अर्थ क्या है? तो उपहास होता है। विडंबना का अर्थ क्या होता है? उपहास। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। उनचास नंबर देखते हैं, भारत के राष्ट्रीय राष्ट्रीय क्षमता का पूर्ण विकास किस व्यवस्था में संभव है? तो समाजवादी व्यवस्था, ऑप्शन सी। भारत की राष्ट्रीय क्षमता का पूर्ण विकास किस व्यवस्था में संभव है? तो समाजवादी व्यवस्था रहेगा तो हम लोग विकसित कर पाएंगे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। Thank you watching for video my dear student.